हाय फ्रेंड्स, हम फिर आ गए हैं अपने गाँव मम्मी जी से मिलने के लिए, जहाँ पर मेरी सासू माँ रहती हैं और लास्ट तक जुड़े रहना कि गाँव में ऐसी क्या चीज़ होती है जो हम सब लोग मिस करते हैं। आप जुड़े रहिए, एंड में मैं बताती हूँ कि हम लोग उन्हें क्या मिस करते हैं गाँव में। ये मेरी सासू माँ भी उपड़े लेकर आई थी, बिटौरा से जो होता है, बिटौरे में जो स्टोर करके रख लेते हैं। इसके बाद मैंने नहा धो लिया और मम्मी जी बोली कि भैंस के लिए चारा डाल दे तो मैंने भी सोचा मम्मी की हेल्प कर देती हूँ। इस तरीके से जो सर्दियों में कुट्टी होती है, उसमें दलिया डालकर सानी की जाती है। मैंने सानी कर कर, कर दी भैंस की। ये मेरी बेटी है, इधर ये साइड में भैंसों को बाँध रही है। मैंने कही तो बाँध जल्दी से फ्री हो जाएँगे। इसका है क्या है ना कि इसको इतने दिन में आती हूँ मैं, ये मम्मी जी के पास रहती है तो इसको मन नहीं लगता है। इस तरीके से मैंने मम्मी जी की हेल्प की। ये मैं मना कर रही हूँ मेरे पति देव से ही शूट मत करो, मगर वो कर रहे हैं, वो अपना चेहरा नहीं दिखाता है, बोल रहे हैं कि तेरा चैनल फ़ेमस हो जाएगा या फिर तेरे फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर पूरे हो जाएँगे, उसके बाद मैं अपना चेहरा रिवील करूँगा, मैं नहीं दिखाऊँगा। और कभी मैं आपको दिखाऊँगी कि मेरा पतिदेव बहुत अच्छा खाना बनाते हैं, उनके साथ आप उनकी बनाई हुई रेसिपी शेयर किया करूँगी। आप मेरे फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर पूरे हो जाएँ और मेरा वॉच टाइम पूरा हो जाए, उसके बाद में मैं उनको भी वीडियो में लेकर आऊँगी। मेरा चैनल मोनेटाइज होते ही पक्का ये मेरा प्रॉमिस है। अभी मैं डाल रही हूँ भैंसों, भैंस के लिए दलिया बनाने के लिए आग जला रही हूँ। मैं गाँव से कितनी भी दूर रह लूँ, मगर गाँव में जो भी चीज़ें होती हैं करना ये सब मैं नहीं भूलती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है एंजॉय करने में। हम लोग यहाँ महीने में दो तीन बार आ ही जाते हैं। मैं आपके साथ वीडियो शेयर नहीं करती हूँ, ये अलग बात है। आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाइए, जिससे मैं आपके चैनल को आपके साथ अपनी लाइफ स्टाइल अपनी वीडियो वगैरह शेयर किया करूँ। और इस तरीके से मैंने सानी कर ली है, भैंस की चारा डाल दिया है। आइए मैं जा रही हूँ पीछे, आपको दिखाती हूँ इस तरीके से पूरा भैंस का जो ग्रीन वाला चारा होता है, इधर हम लोगों ने लगाया हुआ है। राई भी लग रही है जिससे तेल निकलता है सरसों का। ये मेथी और ये थोड़ी सी पालक लगाई हुई है मम्मी जी ने। और इधर साइड में मूली भी लग रही है, ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखो इस तरीके से मूली भी लग रही है। गाँव में आप जाना सच्ची में बहुत ही अच्छा वातावरण और उससे इतना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे तो बहुत मज़ा आता है, मेरे मेरी बेटी को, मेरे पतिदेव को गाँव में आने के बाद बहुत मज़ा आता है। ये होता है बिटौरा, जिसके अंदर वो उपड़े वगैरह स्टोर करके रखे जाते हैं। इसको भी बड़े डिज़ाइन से बनाया जाता है। कभी मैं इसकी वीडियो डालूँगी कि कितनी मेहनत लगती है गाँव की लेडीज़ को इसको बनाने के लिए। अब मैं वो मूली ले आई हूँ, इतनी सारी मूली लगी हुई है, मगर मेरे को छोटी सी मिली है। मेरे पतिदेव लेटे हुए बोल रहे थे शूट मत कर। इसके बाद ये मैंने छील के खा ली है।
अब मैं फिर से दोबारा से पीछे आ गई हूँ, बुला रही है मेरी बेटी को दिखाने के लिए किस तरीके से। मैं दोबारा से पीछे आ गई हूँ आपको दिखाने के लिए कि कैसे चारा काटते हैं भैंसों के लिए। इस तरीके से मेरी बेटी चारा काट रही है। ये राई राई के पेड़ होते हैं जिससे तेल निकलता है सरसों का। ये उसमें येलो वाले फ्लावर लगते हैं, बड़े ही सुंदर लगते हैं। इस तरीके से वो चारा काट रही है भैंस के लिए। मैंने दलिया वगैरह रख दिया है उधर। मेरी सासू माँ ने बोला मेरे पतिदेव से कि चाय बना दे, वो मेरे से बोल रहे थे, इसलिए मैं इसके पास आकर खड़ी हो गई हूँ। ये लाली बुला रही है। इस तरीके से मेरे को इससे डर लगता है। ये मम्मी ने इसको गाँव में रहती है ना तो इसे एक्सपर्ट कर दिया है कि किस तरीके से काटते हैं। मेरे को तो एक दो बार मैंने काटा था तो मेरी उंगली कट जाती है, इसलिए मैं कम ही काटती हूँ। ज़रूरत पड़ती है तो मैं सारा काम करती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं काम नहीं करती हूँ। ये गेहूँ लगे हुए हैं इसी में साइड में, और कभी मैं आपको दिखाऊँगी पूरा अपने गाँव गाँव के खेतों के साइड वगैरह आपको पूरा व्यू दिखाऊँगी। आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट सब चीज़ ज़रूर किया करें। इस तरीके से मैं आपको पूरा गाँव का वो दिखाऊँगी कि किस तरीके से हमारी लाइफ स्टाइल है, जो भी हम करते हैं, रहते हैं। और सच्ची में बहुत ज़्यादा ही मज़ा आता है गाँव में रहने में, अलग ही वो होता है। इस तरीके से मैंने दोबारा से मूली तोड़ ली है। मेरे पति देव कह रहे थे कि रोटी के साथ खाएँगे, बड़ी मीठी होती हैं यहाँ की गाँव की मूली वगैरह जो घर में घर लगाते हैं वो मीठी आती हैं बाज़ार से ज़्यादा। तो आपके पास भी थोड़ी बहुत जगह हो, आप गार्डनिंग करते हो तो घर का सब्ज़ी वगैरह लगाया करो, खाया करो, बहुत ही अच्छी होती है। जो ये मेरे पति देव चाय बनाने लगे हैं कि बोल रहे थे कि कैमरा ले जाए यहाँ से, नहीं मैं अभी बनाऊँ चाय तेरे लिए। उनको नहीं है पसंद, बोल रहे थे कि अभी नहीं दिखाना है, ये सब होता है। ये मेरे पति देव चाय बनाते हैं, सच्ची में बहुत अच्छा खाना चाय जो भी होता है, सच्ची में बहुत इनके हाथों में जादू है। मैं इनकी रेसिपी आपके साथ ज़रूर किया करूँगी आगे। अगर आप मेरे चैनल को ग्रोथ करते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। इस तरीके से मम्मी ने ये दलिया जो मैंने डाला था उसमें जो दलिया मिला रही हैं, मैंने पानी उबलने रखा था, ये दिखा रही है कि इसके हाँ इसकी चप्पल को हमारे डॉगी ने काट दिया है, रंजू ने, जिससे मैं आपको मिला मिलवा चुकी हूँ। ये मेरा दो बेटा है जो अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है, मज़े ले रहा है। इसे कैमरे से इतना वो होता है कि ना फ़ोटो खींचने देता है, ना वीडियो बनाने देता है। तो इस तरीके से आप जुड़े रहिए अगली वीडियो के साथ, मैं आपके साथ और भी वीडियो शेयर करूँगी।